क्या आपका भी H B one C normal है और आपको लगता है कि आपको डायबिटीज़ नहीं है और आपको फ्यूचर में कभी डायबिटीज़ नहीं हो सकता है? तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपका H B one C normal भी है, अगर आपने जी टी टी क्लियर भी कर लिया, क्या फ्यूचर में आपको डायबिटीज़ हो सकता है? बहुत लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं मेरा तो H B one C normal है तो मुझे तो डायबिटीज़ नहीं है, मुझे कभी डायबिटीज़ नहीं हो सकता है। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कौन सा ऐसा टेस्ट है जो आपको करना चाहिए और ज़्यादातर डॉक्टर्स ये रिकमेंड नहीं करते हैं, आपको करना चाहिए ये टेस्ट। और अगर आप ये टेस्ट करेंगे तो आप पता लगा सकते हैं कि क्या फ्यूचर में आपको डायबिटीज़ हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो बने रहिए मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर देना। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल में आपको इस तरह के वीडियोस मिलते रहेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अनुपम घोष है, मैं एक diabetes coach हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज हम बात कर रहे हैं कि अगर आपका H B one C normal है तो क्या फ्यूचर में आपको डायबिटीज़ हो सकता है, कैसे पता लगा सकते हैं कि क्या आपको फ्यूचर में डायबिटीज़ होगा या नहीं होगा। वैसे बहुत सारे साइंस एंड सिम्टम्स हैं जिससे कि आप पता लगा सकते हैं कि आपको डायबिटीज़ होगा या नहीं होगा, डायबिटीज़ है या नहीं है। लेकिन इस वीडियो में मैं ऐसे एक टेस्ट के बारे में बात करूंगा जो कि हर इंसान को करना चाहिए और उस टेस्ट से आप पता लगा सकते हैं कि फ्यूचर में आपको डायबिटीज़ हो सकता है कि नहीं हो सकता है। और उस टेस्ट का नाम है fasting insulin test. जी हाँ दोस्तों, fasting insulin test ज़्यादातर डॉक्टर्स ये टेस्ट रिकमेंड नहीं करते हैं, लेकिन आपको ये टेस्ट करवाना चाहिए और जब आप ये टेस्ट करेंगे तो आपको पता चल सकता है कि आपको फ्यूचर में डायबिटीज़ होगा या नहीं होगा। अब कैसे पता चलेगा, इसका भी आज डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि डायबिटीज़ जो है, टाइप टू डायबिटीज़ खास करके, वो insulin resistance के कारण होता है। insulin resistance का मतलब होता है कि आपके बॉडी में INSULIN तो बन रहा है लेकिन वो प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से आपके बॉडी में INSULIN की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है। और जब बहुत ज़्यादा हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं हाइपर इंसुलिनीमिया, और उसके कारण आपको होता है insulin resistance. तो आप कैसे पता लगाएं कि insulin resistance है या नहीं है आपको? तो fasting insulin test आप करेंगे, लेकिन जब भी आप fasting insulin test करेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपको insulin resistance है या नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों को मैंने देखा है कि वो fasting insulin test करते हैं और उसमें एक रेंज दिया हुआ होता है two to twenty five. Normal range जो है वो टू टू ट्वेंटी फाइव है, दो से पच्चीस तक है। और अगर आपका fasting insulin 12, 13, 14, 15, 20 तक भी आ जाता है तो आप लोग बहुत खुश हो जाते हैं। आपको लगता है कि मेरा तो fasting insulin जो है नॉर्मल रेंज में है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि insulin resistance को कैसे कैलकुलेट करते हैं। उसके लिए हमारे पास एक कैलकुलेशन है, एक टूल है जिसको हम बोलते हैं होमा आईआर। और होमा आईआर को आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, उसके लिए आपको फास्टिंग ग्लूकोज और fasting insulin दोनों का वैल्यू पता होना चाहिए। और इस फॉर्मूले से आप पता लगा सकते हैं कि क्या आपको insulin resistance है या नहीं है। तो ये फॉर्मूला क्या है, ये फॉर्मूला को कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो ये फॉर्मूला है fasting insulin multiplied by fasting glucose divided by 405। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, fasting insulin multiplied by fasting glucose divided by 405। अगर इसका वैल्यू एक के नीचे आता है तो आप कह सकते हैं कि आपका बॉडी जो है इंसुलिन सेंसिटिव है, आपको insulin resistance नहीं है और फ्यूचर में भी आपको डायबिटीज़ होने का चांसेस बहुत कम है। अगर इसकी वैल्यू 1 से लेके 1.9 तक आता है तो आप कह सकते हैं कि आपकी बॉडी सेंसिटिव है, मॉडरेटली सेंसिटिव है, उतना कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका वैल्यू 1.9 से लेके 2.9 तक आता है तो आप कह सकते हैं कि आपको मॉडरेटली insulin resistance है। और अगर ये वैल्यू 2.9 से ज़्यादा आता है तो आपको हाईली insulin resistance है। तो अगर आपको हाईली insulin resistance है तो फ्यूचर में आपको डायबिटीज़ होना निश्चित है, 100% आपको डायबिटीज़ हो सकता है अगर आप अपना लाइफस्टाइल को चेंज नहीं करेंगे। तो इसीलिए लाइफस्टाइल को चेंज करना बहुत ज़रूरी है। लाइफस्टाइल चेंज करिए और देखिए कि क्या आपको insulin resistance तो नहीं है। अगर आपको insulin resistance है और डायबिटीज़ नहीं है तो फ्यूचर में डायबिटीज़ हो सकता है। लेकिन अगर आप insulin resistance को लाइफस्टाइल चेंजेस से इंसुलिन सेंसिटिव में तब्दील कर देंगे तो आपको डायबिटीज़ होने का चांसेस भी कम हो जाएगा। तो इसीलिए ये टेस्ट करना बहुत ज़रूरी है और इससे आप फ्यूचर में आपको कभी डायबिटीज़ ना हो पहले ही पता लगा सकते हैं और पहले ही इसको रोक सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा जानकारी मिला होगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि डायबिटीज़ एक महामारी बन चुका है और अगर इसको ख़त्म करना है, इसको रोकना है तो हमें प्रिवेंट करना पड़ेगा। प्रिवेंशन पे हमें ध्यान देना पड़ेगा। जब तक हम प्रिवेंशन पे ध्यान नहीं देंगे तब तक हम इस महामारी को रोक नहीं सकते। हम क्यों वेट करें कि पहले आपको डायबिटीज़ हो फिर डायबिटीज़ रिवर्स करें, हम उस स्टेज के लिए क्यों वेट करें जबकि हमारे पास ऐसे बहुत सारे साधन हैं, टेस्ट्स हैं जिससे हम पता लगा सकते हैं कि हमको फ्यूचर में डायबिटीज़ हो सकता है और इसको पहले ही रोक सकते हैं, पहले ही प्रिवेंट कर सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि हर व्यक्ति प्रिवेंशन पे फोकस करे और जिसको डायबिटीज़ नहीं है उसको भी फोकस करना चाहिए। अगर आपका H B one C normal भी आता है तो भी आपको ध्यान देना चाहिए और अपना लाइफस्टाइल को चेंज करना चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।